So what's up guys good morning और स्वागत है आप सभी का Indian football का एक और नए एपिसोड के अंदर। और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं हीरो Indian super league का अपकमिंग सीजन से रिलेटेड कुछ नए और ह्यूज ट्रांसफर अपडेट्स के बारे में। तो आज सबसे पहले भाई बात कर लेते हैं मुंबई सिटी एफसी के बारे में। तो मुंबई सिटी एफसी ने यहाँ पर ग्रेग स्टुअर्ट के बाद एक और फॉरेन साइनिंग को कंप्लीट कर लिया है और इस बार गाइस उन्होंने अपने स्क्वाड में शामिल कर लिया है atk mohun bagan का ऑस्ट्रेलियन स्ट्राइकर डेविड विलियम्स को। तो डेविड विलियम्स के लिए गाइस मुंबई सिटी एफसी एक बहुत ही पसंदीदा टीम है। मुंबई सिटी एफसी और atk mohun bagan के बीच अभी तक isl में टोटल पांच मैचेस खेला गया है और पांच मैचेस के अंदर guys ATK Mohun Bagan Mumbai City FC के खिलाफ सिर्फ तीन गोल करने में ही कामयाब हुए हैं और तीनों ही गोल्स गाइस डेविड विलियम्स ने ही दागे हैं।
तो आफ्टर ग्रेग स्टुअर्ट यहाँ पर डेविड विलियम्स का साइनिंग भी मुंबई सिटी एफसी के लिए एक बहुत ही बड़ा डिसीजन है और यहाँ पर अब डेविड विलियम्स अपकमिंग सीजन से हमें मुंबई सिटी एफसी की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे।
उसके बाद गाइस अगर बात किया जाए डेविड विलियम्स का ही पार्टनर Roy कृष्णा के बारे में, तो Roy कृष्णा के साथ गाइस यहाँ पर मल्टीपल isl क्लबों का बात चल रहा है, इंक्लूडिंग बेंगलुरु एफसी और ईस्ट बंगाल। एंड गाइस इसके अलावा यहाँ पर एक और ISL club current Hero ISL champion Hyderabad FC की तरफ से Roy कृष्णा को ऑफर भी भेजा गया है। तो Roy कृष्णा गाइस फिलहाल इंडियन ट्रांसफर मार्केट के अंदर एक बहुत ही हाई डिमांडेड स्ट्राइकर है। इससे पहले atk mohun bagan की तरफ से ये अपडेट्स आ चुका है कि Roy कृष्णा के साथ वो अपना कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन नहीं करने वाले हैं और उसके बाद से ही गाइस ट्रांसफर मार्केट के अंदर Roy कृष्णा के पीछे टीमों का नंबर इंक्रीज होता ही जा रहा है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई एफसी गोवा के बारे में, तो अल्वारो वास्केस के बाद गाइस एफसी गोवा की तरफ से कोई न्यू साइनिंग के बारे में तो कोई अपडेट्स निकल कर नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर गाइस एफसी गोवा की तरफ से न्यू डिपार्चर का बारे में अपडेट्स जरूर निकल कर आए हैं। तो इससे पहले भाई ऑलरेडी आइवान गोंजालेस जैसा डिफेंडर एफसी गोवा के साथ पार्टवाइज होकर ईस्ट बंगाल के साथ प्री कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग कर चुका है और यहाँ पर आप एल्वार्तो नोगुएरा, टैलन फॉक्स और आयरम कैब्रेरा जैसे खिलाड़ी भी एफसी गोवा के साथ डिपार्चर होने वाले हैं। तो इन सभी प्लेयर की जगह गाइस एफसी गोवा का स्क्वाड में अब न्यू फॉरेनर्स आने वाले हैं और सोर्सेस के हिसाब से गाइस यहाँ पर बहुत जल्दी ही एफसी गोवा की तरफ से एक बिग फॉरेन साइनिंग को अनाउंसमेंट किया जाएगा, जो कि यहाँ पर अल्वारो वास्केस से भी बेहतर साइनिंग साबित हो सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई atk mohun bagan के बारे में, तो atk mohun bagan ने भाई यहाँ पर पांच साल का एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट में साइनिंग कर लिया है हैदराबाद एफसी के 23 years old young Indian right back Ashish Rai को। तो current ISL champion defender Ashish Rai को गाइस atk mohun bagan यहाँ पर साइनिंग करने के लिए हैदराबाद एफसी को एक ह्यूज अमाउंट का ट्रांसफर फी भी पे करने वाले हैं, क्योंकि आशीष राय के साथ जो हैदराबाद एफसी का कॉन्ट्रैक्ट था वो 2023 तक के लिए था। उसके बाद भाई बेंगलुरु एफसी के लेफ्ट विंग बैक या फिर लेफ्ट विंगर Ashique कुरुनियन, उनको भी यहाँ पर थ्री प्लस वन ईयर का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन ऑफर के तौर पर atk mohun bagan बेंगलुरु एफसी से स्वैप डील के तौर पर साइनिंग कर लिया है। और इस स्वैप डील के बदौलत गाइस atk mohun bagan का जो 28 इयर्स ओल्ड राइट बैक है Prabir दास, वो ज्वाइन करने वाले हैं बेंगलुरु एफसी का टीम में। तो आने वाले isl सीजन के अंदर गाइस अब हमें Prabir दास बेंगलुरु एफसी की तरफ से और Ashique कुरुनियन atk mohun bagan की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। उसके बाद भाई यहाँ पर atk mohun bagan की तरफ से एक और बढ़िया न्यूज सामने निकल कर आए हैं, क्योंकि उनका जो यंग इंडियन फॉरवर्ड है Liston कोलासो, उनके साथ atk mohun bagan बहुत जल्दी ही अपना कॉन्ट्रैक्ट को लॉन्ग टर्म के लिए एक्सटेंड करने वाले हैं, जिनके बारे में गाइस कुछ दिन पहले मुंबई सिटी एफसी के साथ रूमर्स निकल कर आए थे, लेकिन वो रूमर्स अब पूरी तरीके से नकारात्मक साबित हो चुका है।
क्योंकि यहाँ पर जो Liston कोलासो है, जो ऑलरेडी atk mohun bagan के साथ दो साल का कॉन्ट्रैक्ट में साइनिंग किया था, उनके साथ यहाँ पर अब atk mohun bagan लॉन्ग टर्म का एक कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात किया जाएगा इस नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के बारे में तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का जो यहाँ पर इंडियन स्ट्राइकर है बीपी सुहेर, उन्होंने भाई नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का क्लब मैनेजमेंट को ये इन्फॉर्म कर दिया है कि वो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के साथ पार्टवेज होना चाहते हैं और उनका गाइस फिलहाल कोई बड़े क्लबों के साथ ज्वाइन करने का प्लान नहीं है। तो मैं भी वीपी सुहेर अपकमिंग सीजन के अंदर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के साथ कंटिन्यू नहीं करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात किया जाए भाई ईस्ट बंगाल फुटबॉल क्लब के बारे में तो बहुत देर के इंतजार के बाद फाइनली ईस्ट बंगाल को उनका new investor मिल ही गया है और अब अपकमिंग सीजन के अंदर ईस्ट बंगाल का new investor होने वाले हैं Kolkata based company Emami group. तो आखिरकार गाइस ईस्ट बंगाल के साथ वो घड़ी आ ही गया है जिनका फैंस को महीनों से इंतजार था और ट्रांसफर मार्केट आने से पहले ही इस बार ये ईस्ट बंगाल के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई हैदराबाद एफसी के बारे में तो हैदराबाद एफसी गई यहाँ पर उनका ऑस्ट्रेलियन विंगर जोएल चियानिस और इस सीजन का golden boot winner Bartholomew Ogbeche, इन दोनों ही प्लेयर के साथ एक और साल के लिए अपना कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड करने वाले हैं और ये दोनों ही प्लेयर आप एक और सीजन तक हैदराबाद एफसी की तरफ से ही खेलते हुए नजर आएंगे। उसके बाद अगर बात किया जाए भाई two time isl champion Chennaiyin FC के बारे में तो चेन्नई एफसी ने गई यहाँ पर आने वाले isl सीजन के लिए साइनिंग कर लिया है नेरोका एफसी से एक 20 years old young Indian defensive midfielder को, जिसका नाम है जितेश्वर सिंह। और इन्होंने भाई इस सीजन यानी कि आई लीग 2021-22 के अंदर emerging player of the league का भी अवार्ड जीता है। और इनका अगर क्लब करियर देखा जाएगा तो उन्होंने अपने क्लब करियर के अंदर आई लीग में नेरोका एफसी की तरफ से टोटल 37 मैचेस खेला है, जिनमें से 17 अपीयरेंस इनका इसी सीजन के अंदर था। और इसके अलावा भाई भवानीपुर एफसी की तरफ से इन्होंने आई लीग क्वालिफायर्स और आई लीग सेकंड डिवीजन प्लेऑफ्स के अंदर भी खेला है। तो जितेश्वर सिंह गई सब आने वाले isl सीजन के अंदर हमें चेन्नई एफसी की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। साथ में गाइस चेन्नई एफसी का 22 years old young Indian winger को भी Chennaiyin FC upcoming hero ISL season के लिए अपने टीम में साइनिंग कर लिया है। और इसके अलावा गाइस चेन्नई एफसी से जुड़ी ही अगर कुछ कंट्रैक्ट एक्सटेंशन के बारे में बात किया जाए तो इन्होंने अनिरुद्ध थापा के साथ 2024 तक के लिए अपना कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर लिया है। तो अनिरुद्ध थापा गाइस जिनको atk mohun bagan की तरफ से एक ह्यूज अमाउंट का ऑफर भेजा गया था, लेकिन अनिरुद्ध थापा गाइस उस ऑफर को रिजेक्ट करते हुए चेन्नई एफसी के साथ ही कंटिन्यू करने का डिसीजन लिया है। और अनिरुद्ध थापा के अलावा भी गाइस यहाँ पर दो फॉरेनर स्लावको दमजानोविच और नरजेस वाल्स्किस, इन दोनों के साथ भी चेन्नई एफसी बहुत जल्द ही और एक साल के लिए अपना कॉन्ट्रैक्ट को बढ़ाने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई ओडिशा एफसी के बारे में तो ओडिशा एफसी गाइस यहाँ पर अपकमिंग सीजन के लिए साइनिंग करने वाले हैं atk mohun bagan का 27 years old Indian left winger Michael Soosairaj को। तो माइकल सुसाईराज के साथ गाइस ओडिशा एफसी का सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और ट्रांसफर विंडो आते ही दो साल का कॉन्ट्रैक्ट में माइकल सुसाईराज का साइनिंग को ओडिशा एफसी की तरफ से ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। एंड गाइस इसके अलावा ओडिशा एफसी यहाँ पर उनका 21 years old young Indian defender Nikhil Prabhu, जिनको उन्होंने जनवरी ट्रांसफर विंडो में एज ए लोन के तौर पर हैदराबाद एफसी से लाया था,
उनको भाई यहाँ पर आप ओडिशा एफसी दो साल का कॉन्ट्रैक्ट में परमानेंटली साइनिंग करने वाले हैं और साथ में निखिल प्रभु के पास यहाँ पर ओडिशा एफसी की तरफ से वन ईयर का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का भी ऑफर रहने वाले हैं। और आखिर में अगर बात किया जाएगा इस जमशेदपुर एफसी के बारे में, तो जमशेदपुर एफसी गाइस यहाँ पर उनका नाइजीरियन स्ट्राइकर डैनियल चीमा चुको के लिए अपना जो कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का ऑफर है वो रेडी रख चुका है। और जमशेदपुर एफसी के मैनेजमेंट की तरफ से गाइस यहाँ पर चीमा को रिटेन करने का पूरा कोशिश जारी है। तो मैं भी डैनियल चीमा चुको अपकमिंग isl सीजन के अंदर भी जमशेदपुर एफसी के साथ ही कंटिन्यू करने वाले हैं और इसका हाई चांसेस भी है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंटरेस्टिंग फुटबॉल एपिसोड के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय।